निवेशकों से वादा किया गया था कि बड़ी रकम होगी। zero कोविड के कारण चीन के फिर से खुलने के बाद, लेकिन स्थिति इससे कहीं ज़्यादा खराब है जिसकी आप कल्पना भी नहीं कर सकते। China Uncensored में आपका स्वागत है, मैं chris chappell हूँ। चीन के राज्य में कुछ सड़ा हुआ है। ठीक है, मुझे एहसास है कि मुझे थोड़ा और विशिष्ट होना है। मैं चीन की सड़ी हुई अर्थव्यवस्था की बात कर रहा हूँ और उनका फिर से शुरू होना एक पहेली है। अब, वर्षों से हमें बताया गया है कि चीन निवेश करने का स्थान है। ब्लैकरॉक ने कहा कि निवेशकों को चीन में अपनी संपत्ति को तीन गुना करना चाहिए, जो समझ में आता है। यदि आप घुड़दौड़ पर जुआ खेलने जा रहे हैं तो आप उस घोड़े पर दांव लगाना चाहते हैं जो सबसे तेज लगता है। भले ही वो घोड़ा बड़े पैमाने पर मानवाधिकारों के उल्लंघन और वैश्विक घुड़दौड़ अर्थव्यवस्था को बंद करने वाली महामारी के लिए जिम्मेदार हो। आप कैसे कर सकते हैं, सी बिस्किट? यहाँ तक कि जो लोग चीन में निवेश नहीं करना चाहते थे, उन्होंने भी शायद चीन में निवेश किया था। आखिरकार, कई अमेरिकी पेंशन फंड चीन में निवेश करते हैं। ज़्यादातर इमर्जिंग मार्केट फंड्स के साथ भी ऐसा ही होता है। लेकिन फिर zero कोविड हुआ। चीन वर्षों के लॉकडाउन में चला गया। अर्थव्यवस्था मूल रूप से रुक गई। बेशक, इसने ब्लैक रॉक को नहीं रोका। ये लेख zero कोविड के मध्य का है, क्योंकि यह विचार था कि देर सवेर चीन को फिर से खोलना होगा। और जब ये होगा, लड़का अर्थव्यवस्था रॉकेट जहाज़ की तरह उड़ जाएगी। ये लोगों को पैराशूट पैंट में निवेश करने के लिए कहने जैसा है, क्योंकि निश्चित रूप से यह अब किसी भी दिन बड़े पैमाने पर वापसी करने वाला है। जब चीन zero कोविड से पीछे हट गया तो मॉर्गन स्टेनली के पास कहाँ निवेश करना है, इस पर बहुत अच्छे सुझाव थे। गोल्डमैन सैक्स ने कहा कि चीन के फिर से खुलने से पूरी वैश्विक अर्थव्यवस्था को बढ़ावा मिलने वाला है। टेलीग्राफ ने कहा कि चीन 2023 में निवेशकों का सबसे अच्छा दांव हो सकता है। और वे सही थे। फिर से खुलने के बाद चीन की अर्थव्यवस्था ने रॉकेट जहाज़ की तरह उड़ान भरी। केवल यह उन पहले रॉकेट जहाजों की तरह था, जिनके अंदर बंदर बंधे हुए थे, जो टेक ऑफ़ के बाद फट गए थे। क्योंकि संख्याएँ हैं और चीज़ें इतनी गर्म नहीं दिख रही हैं। मैं आपको ब्रेक के बाद और बताऊँगा। वापसी पर स्वागत है। zero कोविड के बाद चीन को फिर से खुले कई महीने हो चुके हैं। तो क्या यह महान आर्थिक उछाल रहा है जिसकी कई लोगों ने भविष्यवाणी की थी? ठीक है, मैं निश्चित रूप से एक धमाकेदार आवाज़ सुन रहा हूँ। इसमें विस्फोट हो रहा है। कुछ अर्थशास्त्री भविष्यवाणी कर रहे थे कि चीन के सकल घरेलू उत्पाद में पाँच प्रतिशत से अधिक की वृद्धि होगी। ये चीन की आधिकारिक संख्या से भी अधिक आशावादी है और वे आधिकारिक संख्याएँ स्वयं मानव निर्मित और अविश्वसनीय हैं। लेकिन वो जीडीपी वृद्धि अमल में नहीं आ रही है। उम्मीद के मुताबिक चीनी उपभोक्ता वापस नहीं आए और भारी मात्रा में खर्च करने लगे। ऐतिहासिक कॉर्पोरेट राजस्व प्रवृत्तियों के आधार पर चीन की जीडीपी पाँच प्रतिशत की दर से बढ़ने के लिए राजस्व को आठ प्रतिशत से अधिक तेज़ी से बढ़ने की आवश्यकता होगी।
इसके बजाय यह एक दशमलव पाँच प्रतिशत की दर से बढ़ रहा है। चीन के 28 मुख्य आर्थिक क्षेत्रों में से 20 आधिकारिक जीडीपी लक्ष्यों की तुलना में धीमी गति से बढ़ रहे हैं। वे एक विशाल हिमालयन लिली से भी धीमी गति से बढ़ रहे हैं। क्या आपको लगता है कि मैं वीडियो गेम संदर्भों के अलावा और कुछ नहीं बनाता? यह मेरे सभी वनस्पति विज्ञान प्रमुखों के लिए है। समस्याओं में से एक यह है कि चीन के युवाओं में बेरोजगारी आसमान छू रही है। पाँच में से एक को नौकरी नहीं मिल रही है। अप्रैल में आयात भी आठ प्रतिशत घटा है। क्रेडिट और ऋण गिर रहे हैं और कुछ अर्थशास्त्रियों को चिंता होने लगी है कि जिस रिकवरी की उन्होंने भविष्यवाणी की थी वो शायद नहीं आ रही है। और मुझे चिंता होने लगी है कि अर्थशास्त्री बनना बहुत आसान है। वे आपको चीन में निवेश करने के लिए कह रहे हैं, जैसे एक डॉक्टर ऑस्टियोपोरोसिस से पीड़ित वरिष्ठ नागरिक को अधिक यूनिसाइकिल चलाने के लिए कह रहा है। कोई रास्ता नहीं, वे दुर्घटनाग्रस्त होने और जलने वाले हैं, है ना? तो इतने सारे निवेशकों और अर्थशास्त्रियों ने इसे गलत क्यों समझा? समस्या यह है कि चीन की अर्थव्यवस्था मूलभूत रूप से टूट चुकी है। वर्षों से चली आ रही प्रणालीगत समस्याएँ आखिरकार फलीभूत हो रही हैं। चीन की कम्युनिस्ट सरकार द्वारा संचालित अर्थव्यवस्था पूरी तरह से सरकारी प्रोत्साहन और ऋण पर निर्भर रही है। उस पैसे और कर्ज का अधिकांश हिस्सा रियल एस्टेट क्षेत्र में चला गया, जो चीन के सकल घरेलू उत्पाद का लगभग 30 प्रतिशत है। चीन में स्थानीय सरकारें कर नहीं लगा सकती, इसलिए वे रियल एस्टेट के ज़रिए पैसा कमाती हैं। लेकिन पिछले साल भूमि की बिक्री से कुल आधिकारिक राजस्व में 23 प्रतिशत से अधिक की गिरावट आई, लगभग 288 बिलियन डॉलर का नुकसान हुआ। एकाधिकार के संदर्भ में ये तब होता है जब आप बोर्ड को पलट देते हैं और अपनी मां को धोखेबाज कहते हैं। स्थानीय सरकारें लंबे समय से लगातार बढ़ते कर्ज से भाग रही हैं और स्थिति सिर पर आ रही है। इस बारे में अधिक जानने के लिए मेरा हालिया एपिसोड चीन का ऋण black hole देखें। लिंक नीचे है। यह नीचे आता है, चीन की स्थानीय सरकारें पैसे से बाहर चल रही हैं। वे मजदूरों को समय पर भुगतान भी नहीं कर पा रहे हैं। इससे औद्योगिक और वाणिज्यिक दोनों क्षेत्रों को नुकसान होता है। और इस तथ्य के साथ कि चीन में कार्यबल की कमी हो रही है क्योंकि लोगों के बच्चे नहीं हो रहे हैं। यह विचार कि वॉल स्ट्रीट हमें एक विशाल पोस्ट कोविड रिकवरी पर बेचने की कोशिश कर रहा था, पागल है। यह एक डॉक्टर की तरह ऑस्टियोपोरोसिस से पीड़ित एक वरिष्ठ नागरिक को यह बताने जैसा होगा कि जैसे ही उनकी खंडित खोपड़ी लीक होना बंद हो जाती है, वैसे ही वे एक बड़ी रिकवरी कर लेंगे। इस बीच चीन का ऋण अनुपात उसके सकल घरेलू उत्पाद का तीन गुना है। संदर्भ के लिए 2022 के मध्य तक चीन का सापेक्ष ऋण बोझ अमेरिका की तुलना में 40 प्रतिशत अधिक था। एक अमेरिकी के रूप में यह मुझे हमारे ऋण संकट के बारे में बहुत अच्छा महसूस कराता है। ऐसा लगता है कि एक 400 पाउंड का आदमी मेरे 600 पाउंड के जीवन को देख रहा है और सोच रहा है, मैं ठीक कर रहा हूँ, और अमेरिकी अर्थव्यवस्था चीन की तुलना में बहुत अधिक मज़बूत है। ब्लैकरॉक हमें बताता है, शून्य सीओवी नीति का परित्याग और अधिक व्यापार लायक टोन के लिए व्यापक बदलाव ने चीन की सरकार के लिए एक नए विकास समर्थक युग की शुरुआत का संकेत दिया है। चीन को छोड़कर सिर्फ़ अपने जासूस विरोधी कानून का विस्तार किया।
और नए नियम निश्चित रूप से व्यवसाय के अनुकूल नहीं हैं। विदेशी अधिकारी कहते हैं कि विस्तृत दायरे और कानून की शक्तियाँ रोज़मर्रा की बातचीत को राष्ट्रीय सुरक्षा दृष्टिकोण में बदलने की धमकी देती हैं, और चीन ने अभी अभी एक बुज़ुर्ग अमेरिकी नागरिक को जासूसी के आरोप में अनुबंध कारावास की सजा सुनाई है। आगे कोई विवरण नहीं दिया गया। ए, उचित लगता है। मेरा मतलब है, अगर चीन कहता है कि किसी बड़े व्यक्ति ने संन्यास के बाद के शौक के रूप में अंतर्राष्ट्रीय जासूसी करने का फैसला किया है तो मुझे सवाल करने का कोई कारण नहीं दिखता। वृत्त के अलावा मैं एजेंट डबल ओ सत्तर कैसे बन सकता हूँ? वो भी सिर्फ़ हिमशैल का सिरा है। चीनी कम्युनिस्ट पार्टी के विदेशी अधिकारी हिरासत में ले रहे हैं और विदेशी नौकरों पर अपनी पकड़ लेते हैं और नज़रिया रखते हैं। क्या ये सिर्फ़ मैं हूँ या ये स्पष्ट है कि हमें क्या करना है? हमें चीन में अपने निवेश को चौगुन करने की ज़रूरत है। अगर हम चीन के कर्ज के विशाल नेटवर्क में और पैसा लगा सकते हैं तो हम इसे बनाए रख सकते हैं और इस प्रक्रिया में बहुत पैसा कमा सकते हैं। या हम सिर्फ़ पैराशूट पैंट में निवेश कर सकते हैं। ग्रेटर से यह अब किसी भी दिन बड़े पैमाने पर वापसी करने वाला है, और आप जैसे दर्शकों के समर्थन के बिना ये शो अस्तित्व में नहीं होता है। YouTube अक्सर इस चैनल से लोगों को विमुद्रीकरण, दमन और गुप्त रूप से अनसब्सक्राइब करता है। पेट्रियन पर शो में योगदान देकर China Uncensored 50 सेंट आर्मी में शामिल करता हूँ। आपको ढेर सारे शानदार फ़ायदे मिलेंगे, उनमें से मेरे सवालों की क्षमता भी शामिल है, जिसका मैं जवाब दिखाऊँगा। आज का सवाल में ड्राई ब्रेड से आता है। अरे दोस्तों, इसलिए मुझे पता है कि आप लोग गेमर्स अनबीटन पर YouTube पर गेम स्ट्रीम करना पसंद करते हैं। क्या आपकी कभी ट्विच पर स्ट्रीमिंग करने की योजना है, या क्या आप YouTube से चिपके रहने में अधिक रुचि रखते हैं? बढ़िया सवाल। इसलिए यदि आप नहीं जानते हैं तो मैंने गेमर्स अनबीटन नामक एक नया गेमिंग चैनल शुरू किया है। मेरे ऐसा करने का कारण यह था कि YouTube बिना विमुद्रीकरण, आयु प्रतिबंधित या किसी अन्य तरीके से सेंसर किए बिना राजनीतिक चीज़ों के बारे में बात करना बहुत कठिन बना देता है। इसलिए मेरी आशा है कि मैं वीडियो गेम में ऐसा करके YouTube के रडा के तहत राजनीतिक टिप्पणी कर सकता हूँ। इसलिए यदि आपने अभी तक नहीं किया है तो गेमर्स नाबाद देखें। मैं नीचे पिन की गई टिप्पणी में एक लिंक डालूँगा। नवीनतम episode the legend of Zelda के टीयर्स ऑफ़ द किंगडम पर है। लेकिन मैंने कभी ट्विच के बारे में नहीं सोचा। मैं वास्तव में इसके बारे में इतना कुछ नहीं जानता। इसलिए मैं इसे सबके लिए खोल दूँ। क्या आप हमें ट्विच पर देखना चाहेंगे? और यदि हाँ तो क्या आपके पास ट्विच का अधिकतम लाभ उठाने के लिए कोई सुझाव है? मुझे नीचे टिप्पणी में बताएँ। तो माँ ड्राई ब्रेड सुझाव के लिए धन्यवाद और हमेशा की तरह समर्थन के लिए धन्यवाद।